पालक दाल, इसमें पालक होता है, दालें होती है और ये नो अनियन नो गार्लिक आप अगर बनाओ तो भी बहुत टेस्टी बनेगा। ये ऐसी दाल है। अगर आपको चाहिए तो आप डाल सकते हो, उससे और टेस्टी हो जाएगी हमारी दाल। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी रेसिपी। इसके लिए हमें चाहिए
पालक दाल बनाने के लिए हमें चाहिए थोड़ी सी चना दाल और थोड़ी सी मूंग की दाल, छिलटा मूंग की दाल, थोड़ा सा नमक और हल्दी डाल देंगे। ये आप नहीं डालो तो भी चलेगा, मैं डालती हूँ। फिर इसको पानी में भिगो के रख देंगे। प्रेशर कुक करेंगे इसको तीन से चार सीटी तक। फिर पालक को हमें धो लेना है और फिर काटना है। काटने के बाद अगर आप धोगे नहीं तो भी चलेगा। फिर इसको थोड़े से पानी में हमें हल्का सा सॉफ्ट करना है। या आप नहीं भी करोगे तो भी चलेगा। आप पीछे से डाल सकते हो दाल को तड़का मारने के बाद। तड़का मारने के लिए हम इसमें डालेंगे घी में थोड़ी सी जीरा और हींग, लाल मिर्ची पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे जिससे कि मिर्ची जले ना। थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे। फिर हमने जो पालक को सॉफ्ट करके रखा था, उसको हम इसमें डालेंगे। ज़्यादा पानी मत डालिएगा, पालक का पानी बहुत न्यूट्रिशियस होता है। फिर इसमें हम डालेंगे नमक और इसको अच्छे से मिलाने के बाद हम इसमें डालेंगे दाल, वो जो हमने बॉईल करके रखी थी। तो लीजिए जी, हमारी पालक दाल रेडी है। एक बॉईल आने देंगे और इसको सर्व करेंगे गर्मा गर्म रोटी के साथ या चावल के साथ। आप इसमें लहसुन का वघार भी कर सकते हो, हल्के से अनियंस भी चॉप करके डाल सकते हो भून के। तो आपको चाहिए तो आप वघार करने के बाद पालक को चॉप करके भी डाल सकते हो बिना बॉईल किए।
दाल को आप घोट के मत डालिएगा, ये बड़ी बड़ी तो हल्की हल्की मुँह में बाइट आती है, वो दाल अच्छी लगती है खाने में। पालक को अलग से ब्लांच क्यों किया? क्योंकि नहीं तो दाल ओवर कुक हो जाएगी या पालक ओवर कुक हो जाएगा। इसके लिए हम अलग से इसको हल्का सा बॉईल करते हैं और वो पानी बहुत न्यूट्रिशियस है, आप दाल को पतली करने में यूज़ कर सकते हो। डिस्कार्ड नहीं करोगे तो भी चलेगा।
तो आप भी जाए बनाइए डिलीशियस रेसिपी।
पालक दाल, इसमें पालक होता है।